दोस्तों, अगर आप एक C S C V L E हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं या फिर आप साइबर कैफ़े चलाते हैं और आप सभी मॉर्फो डिवाइस को यूज करते हैं, लेकिन अगर आपको मॉर्फो डिवाइस यूज करने में किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है या आपके मॉर्फो डिवाइस में फिंगर और कैप्चर नहीं कर पा रहा है या फिर आपके मॉर्फो डिवाइस में लाइट नहीं जल रही है या फिर आप एन एस डी एल के माध्यम से फिंगरप्रिंट के द्वारा पैन कार्ड बना रहे हैं लेकिन वहाँ पे आपका बायोमेट्रिक जो है काम नहीं कर रहा है, या फिर आप पीएम विश्वकर्मा योजना में ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन वहाँ पे अगर आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस वर्क नहीं कर रहा है, मॉर्फो काम नहीं कर रहा है, या फिर अगर आप A P S service use करते हैं या फिर डी जी पे चला रहे हैं लेकिन उसमें भी अगर आपका जो मॉर्फो डिवाइस है वो वर्क नहीं करता है, तरह तरह के आपको एरर देखने को मिलते हैं, तो किस प्रकार से आप सभी को मॉर्फो को डिवाइस को अपडेट करना है, मॉर्फो का जो लेटेस्ट वर्जन ड्राइवर आया हुआ है उसको किस प्रकार से अपडेट करना है ताकि आपका जो डिवाइस है, मॉर्फो डिवाइस है, फिंगरप्रिंट डिवाइस है, वो हर एक सर्विस में प्रॉपर तरीके से वर्क करे और इसकी क्या सेटिंग है, किस प्रकार से इसको आपको इंस्टॉलमेंट करना है, इसकी कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, वीडियो का कोई भी पॉइंट बिल्कुल भी मिस मत करना, अन्यथा आपका डिवाइस वर्क नहीं करेगा। तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपको कोई भी पॉइंट को मिस नहीं करना है। सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में इस प्रकार से चले आना है और यहाँ पे आने के बाद आप सभी को यहाँ पर आपका जो सर्च आइकन होता है यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है कंट्रोल पैनल, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेते हैं और इसको हम इस प्रकार से ओपन करेंगे। ध्यान रहे आपका सिस्टम में जो है विंडोज़ 10 होना चाहिए, क्योंकि जो मॉर्फो का डिवाइस है वो विंडोज़ 10 में ही वर्क करेगा, विंडोज़ 7 में वर्क नहीं करता है, ठीक है। तो विंडोज़ 10 हो या फिर 11 हो तो अच्छी बात है। अब इस प्रकार से आप सभी का जो है ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे इसको मैं मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा अनइंस्टॉल ये प्रोग्राम, ठीक है। आपको अनइंस्टॉल ये प्रोग्राम पे क्लिक करना है और इसके बाद आपके सिस्टम में जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है उन सभी की डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इनमें से आपको ये ढूंढना है कि जो मॉर्फो का ड्राइवर है वो कहाँ पे इंस्टॉल है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पे एम सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा मॉर्फो का जो ड्राइवर होगा, ठीक है। तो उसको आपको अपने सिस्टम से अनइंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ आप देखेंगे हमें जो है morpho R D service driver और यहाँ पे मॉर्फो स्मार्ट यूएसबी दो, दो ड्राइवर यहाँ पे दिख रहा है। तो सबसे पहले हमें जो है फर्स्ट वाले को क्लिक करना है और इस प्रकार से हमें यहाँ से अनइंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको अनइंस्टॉल करेंगे। आपके सिस्टम को ये यस करेगा तो यस कर देना है और इसके बाद फिर आपके सिस्टम से यहाँ से रिमूव होना चालू हो जाएगा। यह काम करते वक्त आपको अपने सिस्टम से मॉर्फो डिवाइस डिसकनेक्ट कर देना है, अपने मॉर्फो डिवाइस को वहाँ से निकाल देना है यूएसबी पोर्ट से, ठीक है। यहाँ पे हम इसको यस करेंगे और इसके बाद ये यहाँ से अनइंस्टॉल होने लग जाएगा। जब तक ये प्रक्रिया हो रही है आपको अपने कंप्यूटर से कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है और इसके बाद भी ऑटोमेटिक तरीके से आपके सिस्टम से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अभी रिमूव हो चुका है, ओके पर हम क्लिक करेंगे। अब हमें नेक्स्ट ड्राइवर को अपडेट सॉरी डिलीट करना है तो इसको भी हम इस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे। Morpho smart U S B sixty four bit, इस प्रकार से हम राइट क्लिक करेंगे और अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और ये भी यहाँ पर प्रिपेयरिंग टू रिमूव होने के लिए तैयार हो रहा है, ठीक है।
अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, ठीक है, तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन नोटिफिकेशन को क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर दो ताकि इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग सबसे पहले देख पाएँ, ठीक है। तो अगर आप वीडियो सन 2024 में देख रहे हैं, क्योंकि यह जो है सन 2024 में ही बना रहा हूँ मैं, और क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे वी एल ई हैं जिनका मॉर्फो डिवाइस वर्क नहीं करता है, हमेशा मेरे पास कमेंट्स आते रहते हैं, तो इसको ध्यानपूर्वक आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पे जब तक ये प्रिपेयरिंग हो रहा है, आपको एक काम और करना है फटाफट। जब तक चलिए अपने हम क्रोम ब्राउज़र में आते हैं और यहाँ देखो आप आना है आपको इसकी ऑफिशियल साइट पे R D service dot com की ऑफिशियल साइट पे आओगे, इस प्रकार से आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा मैनुअल और यहाँ पे देखने को मिलेगा डाउनलोड। तो आप जो है इस प्रकार से डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आओगे, यहाँ आपको देखिए दो सीरियल नंबर दिखाई देगा। जो डिवाइस है दो तरह की आई है, एक है एम एस ओ तेरह सौ ई थ्री एल जीरो, दूसरा है एम एस ओ तेरह सौ E three R D L one, ठीक है। तो अगर आपका डिवाइस तेरह सौ ई थ्री है, ठीक है, तो फिर आपको जो है एल जीरो वाला जो ये वाला मॉडल है फर्स्ट वाला, इसी में से आपको जो है ड्राइवर को डाउनलोड करना है, ये वाला Windows L zero R D local host, ठीक है। ये वाला सबसे बेस्ट होता है ड्राइवर, तो आपको बस इसी पे क्लिक करना है और इसको आपको अपने कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे हमने इस पर क्लिक कर दिया, अब यहाँ पर ये डाउनलोड होना चालू हो चुका है और यहाँ पे जब तक हम इसको देखते हैं ये अभी प्रिपेयरिंग ही कर रहा है, ठीक है। ये ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ, हम यहाँ पर चलो ओके पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। और ये यहाँ पर ये जो है डिलीट होना स्टार्ट हो रहा है। तो ये यहाँ पर देखेंगे जो हमारा ड्राइवर था ये वाला जो हम यहाँ पे डिलीट कर रहे थे, ठीक है, ये वाला यहाँ पर ये हट रहा है, ठीक है। तो ये हट जाएगा आसानी से, आपको कुछ नहीं करना है। बस ये वाला जो है कभी कभार टाइम लग जाता है, जैसे आपका सिस्टम काफ़ी पुराना है या फिर आप काफ़ी दिनों से अपने ड्राइवर्स को अपडेट नहीं किए हैं या काफ़ी दिन के बाद इसको डिलीट करते हैं, तो इस प्रकार से काफ़ी टाइम लगाता है। तो यहाँ आप देखेंगे हमारे सिस्टम से ये दोनों ड्राइवर हट चुके हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमें जो है आ जाना है क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ पे आप देखेंगे हमारा जो ड्राइवर है यहाँ पर सफलतापूर्वक डाउनलोड भी हो चुका है। अब हमें इसे मिनिमाइज़ कर देना है, ठीक है। इसको भी हम यहाँ से काट देंगे और अब हमें आना है अपने कंप्यूटर के दिस पीसी में, ठीक है। दिस पीसी को हम यहाँ पर ओपन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो डिस्क पीसी है ये ओपन हो रहा है। ओपन होने के बाद आपको लोकल डिस्क सी में चले जाना है और यहाँ आपको मोर्फो के दो फोल्डर दिखाई देंगे। इन दोनों को यहाँ से आपको इस प्रकार से सेलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ इस प्रकार से हम इसको डिलीट करते हैं, ये यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब डिलीट होने के बाद आपको जो है डाउनलोड वाले फाइल में जाना है, क्योंकि अभी जो हमने फाइल डाउनलोड किया है हमें उसको ओपन करना होगा। तो इस प्रकार से हम इसको जो है डाउनलोड वाले फाइल में चले जाते हैं और यहाँ पे देखेंगे हमारा ये वाला जो ड्राइवर है इसको हमने डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। इस पर अगर हम क्लिक करके इसको राइट क्लिक करेंगे और इसको हमें जो है एक्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे हम जो extract to Windows R D service पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा फाइल है यहाँ पर ये एक्सट्रैक्ट होना लग गया है। यहाँ पर हम यस ऑल कर देते हैं। यहाँ आप लोग देखेंगे हमने जो है फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लिया। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से आ जाएगा। अब हमें इस फाइल को ओपन करना है। फाइल को ओपन करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से ये वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, Windows RD service H T T P S local host. बस आपको इसी पर डबल क्लिक एक बार कर देना है। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करते हैं वन टाइम, इस पर क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और इसके बाद ये आपकी सिस्टम की परमिशन मांगेगा। तो आपको फिर वहाँ पे दो ऑप्शन शो करेगा, येस और नो का, तो आपको येस कर देना है, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ पर यस पे क्लिक करोगे, यस पे क्लिक करने के बाद ये आपके सिस्टम में इस प्रकार से morpho RD service driver के नाम से यहाँ पर इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है। लगभग ये जो है इंस्टॉलेशन करने में एक मिनट का टाइम लगाता है, वैसे तीस से पैंतीस सेकंड में हो जाता है, कई बार ये एक मिनट का टाइम लगा देता है अगर आपका सिस्टम स्लो चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सिस्टम में प्रॉपर तरीके से इंस्टॉलेशन हो चुका है। थोड़ा सा यहाँ पे फिनिशिंग में टाइम लगा रहा है, तो थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करेंगे। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सिस्टम में morpho RD service driver जो है सफलतापूर्वक यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यस रीस्टार्ट द कंप्यूटर, और यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन दिख रहा होगा नो I will restart. तो यहाँ पे हम नो I will कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको फिनिश पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। फिनिश पे क्लिक कर देते हैं, आपके सिस्टम में प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल हो चुका है। अपना मोर्फो डिवाइस लगाकर आप लोग इस ड्राइवर की मदद से एन एस डी एल के द्वारा, फिंगरप्रिंट के द्वारा पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप लोग पीएम विश्वकर्मा योजना में भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपका डिवाइस वर्क करेगा। और इसके साथ ही साथ आप जैसे कि मान लो सी एस सी लॉगिन करते हैं, यानी कि सी एस सी I D से अपनी अकाउंट को लॉगिन करते हैं, तो वहाँ पर भी आपका डिवाइस वर्क करेगा। ए पी एस में भी आपका डिवाइस काम करेगा। लेकिन अगर आपको डी जी पी में अपने मॉर्फो डिवाइस को काम करवाना है तो बस आपको एक सेटिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि डी जी पी में जो है ये वाला काम नहीं करता। तो इसके लिए आपको अपने दिस पी सी में वापस आ जाना है और दिस पी सी में आ जाने के बाद आप सभी को यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा, लोकल डिस्क सी, ठीक है। लोकल डिस्क सी में आओगे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा morpho RD service L zero soft, आपको इसको क्लिक करके ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे ओपन करोगे, यहाँ पे आपको दिखाई देगा कॉन्फ़िग सेटिंग, इसको डबल क्लिक करके आप ओपन करोगे। यहाँ पर देखोगे आपको कम्युनिकेशन मोड जीरो दिख रहा है, ठीक है। तो जितना कम्युनिकेशन मोड जीरो आपको दिखाई देगा तो इसका मतलब ये है कि आपका जो डिवाइस है, मोर्फो वाला device, N S D L finger N S D L PAN card में काम करेगा, पी एम विश्वकर्मा योजना में काम करेगा और आपका जो लोकल ए पी एस होता है उसमें काम करेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको डी जी पी में चलाना है तो इसके लिए फिर आपको यहाँ पर कम्युनिकेशन जीरो से हटाकर इसको वन करना पड़ेगा और वन करोगे फिर इसको आप सेव कर लोगे, ठीक है। और सेव करने के बाद आप सभी जो है यहाँ देखो वन आ गया ना, वन करने के बाद आप सेव कर लोगे, ठीक है। मुझे सेव नहीं करना है तो आप इस प्रकार से सेव कर लीजिएगा, ठीक है। जब आप सेव कर लोगे, सेव करने के बाद आपको एक काम और करना है। अब आपको अपने जो फिंगरप्रिंट डिवाइस है उसको अपने सिस्टम में कनेक्ट कर लेना है।
कनेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे सर्च वाले आइकन पे आना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है सर्विसेस, ठीक है, और यहाँ से उसको रीस्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पे हम सर ओपन करेंगे और सर्विस पे जाएंगे। अब हमारे सिस्टम में जो सर्विसेज हैं जितनी सारी, वो सभी सर्विसेज आपके डिवाइस पे ओपन हो जाएगी। इस प्रकार से हमारे सामने इस प्रकार से जो है सर्विसेज वाला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे आना है करके आपको आना है एम सेक्शन में, जहाँ से एम लिखा हुआ है, एम से लिखावट शुरू होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे एम में, अब यहाँ पे आपको दिखाई देगा morpho RD service और morpho U S B service, ठीक है। आपको पहले फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको रजिस्टर कर देना है और ठीक ऐसे ही फिर आपको मॉर्फो स्मार्ट यूएसबी पे क्लिक करके इसको भी आप यहाँ से रीस्टार्ट कर देंगे। ध्यान रहे जब ये प्रक्रिया आप करेंगे तो आपका जो मॉर्फो डिवाइस है आपके सिस्टम से कनेक्टेड होना चाहिए, ठीक है। जब ये आप ये कर लोगे तो आपका डिवाइस रीस्टार्ट हो जाएगा और फिर इसके बाद आप अपने डीजीपी में अपने फिंगरप्रिंट डिवाइस को यानी कि मॉर्फो डिवाइस को यूज कर सकते हैं। और फिर से अगर आपको एनएसडीएल के द्वारा पैन कार्ड बनाना है या फिर पीएम विश्वकर्मा योजना में काम करना है तो फिर से वही प्रक्रिया है, आपको वहाँ जाना है और डीसीपीसी में और उसके बाद आपको वो ओपन कर लेना है मॉर्फो का। वहाँ पर आपको कम्युनिकेशन मोड को जो है वन से जीरो करना है, फिर से रजिस्टर करना है, फिर से आपका वर्क स्टार्ट हो जाएगा। तो ठीक इस प्रकार से आपको करके काम करना है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन या डाउट है तो आप सभी हमें comment बॉक्स में comment करके जरूर बताएं। धन्यवाद।